Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल यूनिक सी रेसिपी, जिसे देखकर आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है और आप देखते ही झटपट अपने घर पे बनाएंगे, क्योंकि ये बच्चों के टिफ़िन के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होने वाला है। तो इसे बनाने के लिए मैंने चार पांच आलू लिए जो कि मैंने बॉइल्ड कर लिया है अच्छे से। उसमें लिया है मैंने प्याज और राई, कड़ी पत्ता लिया है, ये पेस्ट बनाया है मैंने। आप चाहे तो यहाँ पर पनीर वगैरह का भी यूज कर सकते हैं। और इसमें सबसे पहले मैंने डाल दिया है राई, सरसों के दाने। उसके बाद डाला है मैंने कड़ी पत्ता और फिर प्याज डालूंगी यहाँ पर। और इसमें चाहे तो आप जीरा और हींग भी ऐड कर सकते हैं। तो इन सभी को अच्छे से भून लेना है जब तक ये हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और इसे गोल्डन ब्राउन करने के लिए झटपट इसमें हमने डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार और हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और फिर इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। जब ये सारा तड़का हमारा अच्छे से पक जाए तो इसमें डाल देंगे बॉइल्ड आलू, जो कि मैंने हाथों की सहायता से मैश कर लिया। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। और उसके बाद इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है हमें कुछ इस तरीके से। और इसके बाद इसमें डाल देंगे हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर और फिर इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक ढक कर पकने देंगे। जब तक ये इधर पक रहा है हम इधर पालक ले लेंगे। पालक जो है सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा मिलती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तो मैंने पालक धो के और फिर रख ली थी एक साइड में। और उसके बाद मिक्सी जार लिया है। मिक्सी जार में डाला है मैंने लहसुन और अदरक और दो हरी मिर्च और पानी, एक छोटी सी कटोरी से पानी डाला है। और उसके बाद इसका हम एक पेस्ट बनाएंगे नॉर्मली। ये देखिए मिर्च ज़्यादा नहीं लिए क्योंकि बच्चों के अकॉर्डिंग लिए मैंने। और इसमें बारीक पीस लिया है मैंने, ये देखिए। और अलग एक्स्ट्रा पानी कुछ भी ऐड नहीं किया है। आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग, अगर फैमिली ज़्यादा बड़ी है तो आप पानी ऐड कर सकते हो, नहीं तो इसी पालक के पेस्ट से हम नॉर्मली आटा लगाएंगे। ये देखिए आटा हमारा लग चुका है बिल्कुल बढ़िया से। तो इस साइड हमारा जो आलू का पेस्ट था वो भी रेडी हो चुका है जहाँ तक है। ये देखिए ये भी रेडी हो चुका है। तो अब हम अपनी गैस बंद कर देते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। एक प्लेट में निकाल के इसे हम ठंडा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम सारा का सारा निकाल लेते हैं। तो ये मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। तो यहाँ पर अब लेंगे एक पालक की लोई आटे की, जो है कि इस तरीके से रोटी तो सबको बेलनी आती है, खूब बड़ी सी एक रोटी बेलनी है और चार इस तरीके से सेंटर से कट लगाना है कुछ इस तरीके से। आप चाहे तो इस ट्रिक का नहीं बनाए तो भी इसको पूड़ी की तरह तल सकते हैं, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा स्वाद आने वाला है। इस तरीके से कट लगाने के बाद बीच में तीन इस तरीके के कट लगा देना है।
आधी आधी इंच की दूरी पे इधर इधर चारों तरफ लगा देना है। तो इस तरीके से मैंने लगा लिया है और आलू का जो पेस्ट है मैंने इस तरीके से भर लेती हूँ। इस तरीके से ये देखिए भर लिया है चारों तरफ। और इसमें हरी धनिया, चीज़ और प्याज ऊपर से इस तरीके से डाल देंगे कुछ। और उसके बाद एक एक करके उठा के साइड में रख देती हूँ मैं। और फिर इधर चारों तरफ पानी लगाया है मैंने। और पानी लगाने के बाद इसे अच्छे से इस तरीके से दबाया है, दबा के फोल्ड करना है। फोल्ड करते हुए इसी तरीके से दबा के बढ़िया किनारी चिपका देना है पानी की सहायता से। पानी ज़्यादा नहीं, हल्का ही लगाना है। और इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। एक बार हल्का पानी और लगाना है और फिर इसे इस तरीके से एक बार और फोल्ड कर लेना है। और उसके बाद इसे थोड़ा सा हाथों की सहायता से लंबे से प्रेस कर लेना है। और इस तरीके से एक साइड से इसके अंदर डाल के और इस तरीके का कुछ बन जाएगा। इधर मेरा रिफाइंड ऑयल, सॉरी सरसों का तेल गरम कर लिया है मैंने और सरसों के तेल में इसे तलने के लिए डाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए एक ख़राब हो चुका है कुछ ज़्यादा ही। और इस तरीके से एक मैंने समोसे की शेप दे दी है। तो ये देखिए कितना बढ़िया बनकर आया है और अंदर से भी बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। स्लो आंच पे पकाना है, गैस तेज़ नहीं करनी। बिल्कुल बढ़िया बना है, बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो please like, comment and subscribe.